आप जानते ही होंगे कि बहुत ज्यादा लोग हर रोज प्रेम में पढ़ते हैं, बहुत ज्यादा लोग प्रेम के शिकार होते हैं, ऐसा कह सकते हैं, लेकिन सारे के सारे रिलेशन्शिप जो शुरू होते हैं, और इसलिए इतने ज्यादा ऐसे रिलेशन्शिप हैं, जो बस बीच मजधार में ही दम तोड़ देते हैं, ब्रेक अप हो जाता है, और scientifically यह माना गया है कि ब्रेक अप, जब कोई भी व्यक्ति ब्रेक अप के एक्सपिरियंस से गुजरता है, तो उसकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बोरा उसका एफेक्ट हो सकता है, अब यूनो वैसे मेरी राय तो यह है कि अगर आप किसी को प्यार करते हैं, तो ज़रा भी रिलेशन्शिप तोड़ने का प्रयास ना करें, उसी व्यक्ति के साथ अपना जीवन बिताएं, हर जो पॉसिबल, जो भी करना पॉस तो you know, definitely health के उपर तो effect होता ही होता है, और इसी लिए यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ positive breakup और negative breakup के बारे में, अब आप सोच रहे होंगे कि यार ऐसा भी कोई breakup होता है, मैं हूँ प्रीती और आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क positive breakup क्या होता है, negative breakup क्या होता है, और मतलब किस तरह का breakup आपको करना चाहिए, break up अगर नहीं करना है, तो क्यों नहीं करना चाहिए, उसी के बारे में हम आज बात करने वाले हैं, कोशिश कीजिए, अप इस पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देखें, information सारा समझें, you know, it is extremely important, मुझे पता है कि ये आपकी life के related information आपको मिल रहा है, तो इसी लिए इसे बिलकुल भी lightly मत लीजिए, seriously लेजिए इस information को, okay, stay tuned. चलिए, पहले तो जानते हैं कि negative breakup क्या होता है, अब negative शब्द जैसे जाहिर करता है, right, कि जो breakup बुरा होता है, कि जो आपको बुरा महसूस करवाता है, जरा भी आप यह दिलको चैन नहीं होता है, दिलका सकून छीन जाता है, उसे हम negative breakup कह सकते हैं. अब यह दो negative breakup में, बचलब problem क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, कि दो लोग एक दूसरे के साथ आख में छोली खेलते हैं, एक दूसरे को बताये बिना breakup कर देते हैं, एक ने बताया है, दूसरा स्वीकार नहीं कर रहा है, मनाने का प्रयास शुरू है, लेकिन दूसरा व ब्रेकप यहाँ पर ऐसे भी होता है, अब आप कहेंगे लेकिन ऐसा करना है, कि वह सी, ऐसा मैंने कहा, जितना पॉसिबल हो, ब्रेकप मत करो, टोटली मत करो, लेकिन बहुत ज्यादा लोग हैं, कि यह जानते हुए भी, ऐसा सुना है उन्होंने, फिर भी वो ब्रेकप करें करेंगे, तो I would like to give one reason, you know, negative breakup इसलिए होता है, ज्यादा तर जो कार्मिक relationship है, जहाँ पर दो व्यक्ति होते हैं, एक दूसरे को दर्द देने के लिए वो आये हैं, एक दूसरे को pain, दर्द देने के लिए वो relationship में उतरे हैं, और इसलिए relationship में जाते जाते भी वो दिल तोड़ कर जाएंगे, बहुत बुरी तरह से उनको घायल करके जाएंगे, कुछ लोग तो literally घायल करके जाते हैं, तो यह हो गया negative breakup, अब ज्यादा तर negative breakup जो होता है, maximum लोग वही रास्ता चुनते हैं, maximum लोग उसी चीज को पकड़ कर बैठा रहते हैं, because they don't know anything about a positive breakup, तो negative breakup जैसे मैं आप से कहा कि दूसरी व्यक्ति के साथ, आप बिना बात किये, बिना कुछ भी सुलजाएं, आप जब ब्रेक अप कर देते हैं, येस, दूसरी व्यक्ति की मरजी के खिलाफ, तब उसे negative breakup कहा जाता है, तो अब चलते हैं, positive breakup की तरफ, क्या ऐसी भी कोई चीज होती है? अब यूनों, ये positive breakup वाली बात क्या है, कि जहां पर दोनों लोग साथ अबैट कर बात करते हैं, सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, कि भई, relationship को कैसे बचाया जाए, बहुत ज़्यादा बार इन्होंने बात की, फाइनली कोई solution नहीं निकला, इसलिए दोनों ने आपस में ये decide किया कि भई, अब तो अलग हो जाना ही सही है, ओके, देखो, positively breakup करेंगे, उसमें भी दुखी होंगे ही होंगे दोनों लोग, लेकिन जो एक बहुत बुरी वाली भावना होती है, जो बहुत ही आपको गंदा वाला feeling आता है, जैसे कोई आपको dump करके चला जाए, उस तरह की feeling नहीं आएगी और उतना बुरा effect नहीं पर, जैसे मैंने starting में कहा, scientifically माना गया है, breakup का बहुत बुरा effect होता है health पर, तो दूसरे case में अगर positive breakup है, तो उतना बुरा impact नहीं होगा health पर, ओके, तो positive breakup क्या है, positive breakup जैसे मैंने कहा, दो लोगों की agreement से होता है, कि चलो भाई, कर लेते हैं, breakup अब तो और कोई चारा नहीं है, तो कर लेते हैं, right, because ये इंडिया में बहुत ज्यादा मैंने देखा है, इतने ज्यादा relationship होते हैं, इतना ज्यादा प्यार होता है दो लोगों के बीच में, but somehow वो उस relationship को शादी में नहीं परिवर्थित कर सकते हैं, और इसलिए breakup कर देते हैं, अपको बहुत अच्छा एक example बहुत कुछ कुछ टाइम पहले, मुझे खुद नहीं पता था कि positive breakup जैसा भी कुछ होता है, और इसलिए I was like really shocked, मेरे एक client से मुझे सीखने को मिला, जैसे हम कहते हैं, बले आप taro उनके लिए करते हैं, उनकी life सुधारने के लिए, लिकेन अपके client से भी, आपको काफी ज़ relationship में 7 साल से थे, 7 years उनका relationship था, और बहुत उन्होंने कोशिश की के शादी कर ले, एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, और somehow उनको लगा के भई, अब relationship possible नहीं है, उन्होंने हर मुमकिन प्रयास कर लिया, लेकिन फिर जब लगा के अब relationship हो ही नहीं सकता, तो उन्होंने decide क कर लिया कि वो break up करेंगे, अब break up कैसे करेंगे वो आपको बताती हूँ, okay, break up करेंगे वो तो decide हो चुका है, लेकिन कैसे करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ, कि जैसे मैं रखा लड़की 20 साल की थी, okay, और उसका 21 बर्दे आने ही जा रहा था, और जैसे मैंने आपको बता हो जाए, उसके बाद हम break up कर लेंगे, okay, तो यहाँ पर लड़की का 21 बर्दे, उस लड़के ने उसे 21 अलग अलग प्रेजन्स दिये, तोहफे दिये, और just because 7 साल से रिलेशन था, तो हर गिफ्ट उसने 7 अलग अलग नमबर का दिया, मतलब कि जैसे पहला गिफ्ट, चोकले तो 7 अलग अलग चोकलेट दी, दूसरा गिफ्ट, जैसे के फ्लावर्स, तो 7 अलग अलग कलर्स के फ्लावर्स दिये, तीसरा गिफ्ट, टेडी बेस, उस लड़के को टेडी बेर बहुत पसंद थे, तो उसने 7 अलग अलग तरह के टेडी बेस दिये, फिर पर कुछ और गि अब देखो अब आप कहेंगे अच्छा मतलब इतना ज्यादा खर्चा आजाते जाते भी सी अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो वहाँ पर आप पैसे डेफिनेटली नहीं देखेंगे इतना प्यार था इतना पॉजिटिव था इनका रिलेशन की येस दा डेड नॉट मैटर दोनों एक दूसरी के उपर बहुत ज्यादा खर्च करते थे तो जाते जाते भी उन्होंने डिसाइड गया के भाई ऐसा कुछ ब्रेक अप करेंगे अब you know definitely सबसे painful चीज है कि जिसको इतना ज्यादा प्यार करें उनको छोड़ कर जाना है सबसे ज्यादा दर्द देने वाली चीज वो तो उन्होंने कर ही ली थी दर्द तो वो रहने ही वाला था उनके लिए लेकिन वो एक अच्छी वाली भावना रहेगी मन में हमेशा जब भी उस व्यक्ति के बारे में वो सोचेंगे मन में खुशी आएगी कि हां भई जाते जाते इन्होंने मेरे लिए ये किया था दिल तोड के नहीं गये थे खुशी खुशी विदा किया था कुछ उस तरह का फिलिंग उनको रहेगा तो इस वाई ये वीडियो मैंने बनाना सोचा बिकल्स मैंने येस जस पिकल्स मैं टैरो करती हूं अपने परसनल लाइफ मेरी मेरी फ्रेंज के साथ कुछ लोगों के साथ रेलेटिव के साथ जब ये होता है I have seen this कि जब लोग ब्रेक अप करते हैं तो they don't care about the feelings about the other person मतलब सीधा dump करके चले जाते हैं, avoid करना शुरू कर देते हैं, बात बंद कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, आच चलता है बहुत famous है WhatsApp से ब्लॉक, Facebook से ब्लॉक तो ये सब कुछ करने के बाद भी, मतलब yes, मतलब बहुत ज़्यादा negative feeling, बहुत ज़्यादा bitterness रह जाती है मन में और इसी लिए it is important कि अगर आप break up करने भी वाले हैं, तो अच्छी तरह से पहले बात करो you know, I think ये इंडिया में बहुत ज़्यादा बड़ा problem है, अगर कोई व्यक्ती break up करना चाहते हैं, शादी नहीं कर सकते हैं, तो भई, clearly बताओं क्यों नहीं कर सकते हैं, क्या problem है at least जिसको आप इतना प्यार करते हैं, उसको उतना तो जानने का अधिकार है, right, उसको उतना तो अधिकार है, कि आप मतलब दिल से transparently उसके साथ पूरी बात करें so yes, that is the thing what I wanted to say, अब you know, चैसे मैंने इस वीडियो की शुरुवात में कहा, एंडिंग में भी वापस वही बात कहती हूँ, break up अगर नहीं करना है, तो वो सबसे best है, because you know, जिससे आप प्यार करते हैं, अगर उसी व्यक्ती के साथ आप अपना पूरा जीवन बिताएं, आपक लाइफ में सकसेस कुछ अलग रहने वाला है, बट फिर भी अगर आपने डिसाइड कर ही लिया है कि break up करना है, तो positively break up करो, दिल तोड के, दर्द दे के जाओ, और जिसको सबसे ज्यादा प्यार करते हो, वो at least, मतलब वो इतनी बुरी, सबसे कड़वी memory बनके रह जाता है, तो उससे बहता है कि बुरी तरह से डंप ना करो, अच्छी तरह से positively उस चीज के साथ डील करो, और फिर आगे बढ़ा, अब यह जैसे मैंने कहा, मैंने मेरे clients से सीखा हुआ, यह जिस मुझे भी नहीं पता थी, इतना beautiful तरह से इन्होंने handle किया, मतलब इतने मतलब इतनी उम इतने level तक का यह सूथ सकते हैं, okay, so yes, so this is how आप positively breakup कर सकते हैं, मुझे comments में अब आपको बताना है, because यह आपकी life के लिए बहुत important चीज मैंने आपको सिखा ही, right, तो दो बहुत important points कि जो आप इस वीडियो से सीखे वो आपको मुझे comments में बताना है, सबसे पहला, कि आपने positive breakup के बारे में क्या सीखा, और दूसरा, कि आप किस तरह से इस वीडियो का जो knowledge है उसे use करने वाले हैं, okay, I do want to know that, yes, because अगर आप अपने जीवन के बारे में कुछ सुधारना चाहते हैं, तभी आप इस पूरे वीडियो के end तक टिके रहे हैं, right, जो interested नहीं होते हैं, वो तो एक दो मिनिट में ही देख कर चले जाते हैं, लेकिन आपने पूरा का पूरा देखा, तो इसलिए I want to know from you, अगर ये वीडियो अच्छा लगा, like बटन ज़रूर क्लिक कीजे, मुझे comments में बताइए, जो भी मैंने आपसे कहा है, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वी पूर्पिस बिकिस यू आपन फॉर रीसं, थैंक यू सो मुझ फर वाचिंग, बटन क्लिक करके और बेल आइकन को क्लिक कीजे, उसके बाद जो ऑप्शन आपको मिलता है, उसमें से और नोटिफिकेशन से लेकिजे ताकि हर एक वेडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पा क्लिक का चांत।